अभी जिस पोएम को हम पढ़ने जा रहे हैं, इस पोएम का नाम है Tentalloaktrees, यानी कि ओक के दस लंबे पेड़। इस पोएम को चलिए पढ़ लेते हैं। Ten tall oak trees standing in a line, warships cried King Henry, then there were nine. देखिए ये जो पोएम है ना, ये पेड़ के काटने को लेकर के है कि पेड़ ना काटे जाएं, हमारे इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचे। ये लोगों को जागरूक करने के लिए है कि किस प्रकार से दस पेड़ थे और सारे पेड़ धीरे धीरे करके काट दिए गए और कोई पेड़ नहीं बचा। तो इस कविता में जो फर्स्ट स्टेंजा है उसमें है कि ओक के दस लंबे पेड़ जो एक कतार में खड़े थे। स्टैंडिंग इन ए लाइन का मतलब है कि एक कतार में खड़े थे। वारशिप्स, वारशिप्स का मतलब होता है जंगी जहाज, युद्धपोत। तो राजा हेनरी ने उन पेड़ों को देखा और चिल्लाया। क्या चिल्लाकर बोला कि हम इन पेड़ों की लकड़ियों का वारशिप, जंगी जहाज यानी युद्धपोत बनाएंगे। तो जब उन्होंने ऐसा बोला तो उनके उनके लोगों ने उस पेड़ को वहाँ पे काटा और काट कर फिर जहाज बनाने लगे, युद्धपोत बनाने लगे, वॉरशिप बनाने लगे। अब वहाँ सिर्फ नौ पेड़ ही हैं। Then there were nine, अब वहाँ सिर्फ नौ पेड़ ही हैं, दस में से एक को काट दिया गया। आगे है nine tall oak trees growing strong and straight, charcoal breathed the furnace, then there were eight. Oak के नौ लंबे पेड़ मजबूत और सीधे बढ़ रहे थे। Nine tall oak trees growing strong and straight का मतलब है कि ओक के नौ लंबे पेड़ मजबूत और सीधे बढ़ रहे थे। वो काफ़ी मजबूत थे, स्ट्रांग थे और सीधे बढ़ रहे थे। Charcoal breathed the furnace, furnace का मतलब होता है भट्टी। Then there were eight, तभी किसी को भट्टी में जलाने के लिए चारकोल की ज़रूरत पड़ी। देखिए चारकोल होता क्या है कि जब हम लकड़ी को जलाते हैं तो जलने के बाद चारकोल बनता है और उस चारकोल को जब आप जलाएंगे तो उस पर कबाब बनता है या फिर कुछ खाने की, खाने के सामान बनते हैं, तो उसमें से धुआं नहीं निकलता है। उस चारकोल को जब आप जलाएंगे ना तो धुआं नहीं निकलता है। तो घरों में कई लोग इसका इस्तेमाल कबाब बनाने में भी करते हैं, खाना बनाने में काम आता है चारकोल। तो चारकोल ब्रीदेड the furnace, यानी कि तभी किसी को भट्टी में जलाने के लिए चारकोल की ज़रूरत पड़ी तो उस पेड़ को वहाँ पर काट दिया गया और उसका, उसको जलाया गया और जलाने के बाद चारकोल बनाया गया। तो अब वहाँ पर आठ ओक के पेड़ बचे हैं। Then there were eight, अब वहाँ आठ ओक के पेड़ बचे हैं। अब आगे चलते हैं। Eight tall oak trees reaching towards heaven, sizzle spoke the lightning, then there were seven.
आगे कह रहा है पोएट कि eight tall oak trees reaching towards heaven. Oak के आठ पेड़ इतने लंबे हो रहे थे, तेज़ी से बढ़ रहे थे कि स्वर्ग की तरफ लगता था कि ये पहुंच जाएंगे, यानी कि स्वर्ग की ओर बढ़ रहे थे। सिजल स्पोक द लाइटनिंग। देखिए सीजल का मतलब होता है कड़कड़ाना, ठीक है, और लाइटनिंग का मतलब होता है बिजली जो चमकती है ना, उसकी बात हो रही है। तो एक दिन उस पर बिजली गिर गई। कोई भी लंबी चीज़ होती है ना, उस पर बिजली ज़्यादा गिरती है, और ख़ासकर पेड़ पर। अक्सर बोला भी जाता है कि जब भी बिजली कड़के तो आप पेड़ के नीचे खड़े ना रहें, पेड़ पर ज़्यादा बिजली गिरती है। तो ओक के पेड़ काफ़ी लंबे होते हैं, तो वो पेड़ काफ़ी लंबा हो रहा था, तो एक दिन उस पर बिजली गिर गई। अब वहाँ सिर्फ सात ओक के पेड़ ही बचे हैं। Then there were seven, अब वहाँ सिर्फ सात ओक के पेड़ बचे हैं। Seven tall oak trees, branches, leaves and sticks, firewood smiled the merchant, then there were six. देखिए seven tall oak trees, oak के सात पेड़, ब्रांचेज, लीव्स एंड स्टिक्स। और उस पेड़ में क्या क्या है, तो शाखाएं हैं, यानी कि ब्रांचेज हैं, पत्तियां हैं और डंडे हैं। Firewood smiled the merchant, merchant मतलब होता है व्यापारी। जो ये व्यापारी कौन सा है, जो लकड़ियों को काट कर बेचता है। एक व्यापारी उन पेड़ों को देखकर मुस्कुराता है और कहता है कि अरे इन पेड़ों को काटकर, इन पेड़ों से मैं खाना बनाने की लकड़ियाँ बाजार में बेच सकता हूँ। अब वहाँ छः पेड़ बचे हैं, है ना। ढेर सारा पैसा कमाने के लिए क्या कर सकता है वो, उस पेड़ को काट कर मार्केट में बेच देगा। तो मार्केट में बेचेगा तो काफ़ी सारे लोग हैं जो लकड़ियों पर खाना बनाते हैं। तो ये देखकर क्या होता है ना, वो व्यापारी खुश हो जाता है कि चलो इस पेड़ को काट कर मैं खाना बनाने की जो लकड़ियां हैं मार्केट में बेच सकता हूँ और खूब पैसा कमा सकता हूँ। तो उस पेड़ को वो काट देता है। Then there were six, अब वहाँ सिर्फ छः पेड़ ही बचे हैं। एक एक करके पेड़ काटे जा रहे हैं और सबके अलग अलग रीज़न है काटने के। Six tall oak trees glad to be alive, barrels boomed the bravery, there were five. देखिए यहाँ पर बैरल मतलब क्या होता है समझना पड़ेगा। बैरल मतलब होता है ना दारू रखने के लिए, यानी कि शराब, लिक्वर रखने के लिए। क्या होता है कि उसमें लकड़ी का बनता है बैरल, लकड़ी के बैरल में शराब रखे जाते हैं। ब्रेवरी का मतलब होता है, ब्रेवरी मतलब होता है शराब तैयार करना, है ना। तो six tall oak trees glad to be alive, अब ओक के छः पेड़ बचे थे और बहुत खुश थे कि चलो हम छः बच गए हैं।
है ना, बहुत खुश थे वो कि चलो हम भाई छः बच गए, अपनी ज़िंदगी जिएंगे आराम से। लेकिन तभी क्या होता है कि शराब बनाने वाले जो लोग हैं वहाँ पे आते हैं और देखते हैं अरे इससे तो हम लोग बैरल बना सकते हैं, इस पेड़ को काट कर हम लोग बैरल बना सकते हैं। Barrels boomed the brewery, then then there were five. शराब को रखने के लिए बैरल की ज़रूरत थी, इसलिए ओक के पेड़ को काट दिया गया। अब सिर्फ पांच ओक के पेड़ बचे हैं। आगे क्या बोलते हैं पोएट कि five tall oak trees suddenly a roar, gangway screamed the west wind, then there were four. तो क्या होता है आगे कि five tall oak trees suddenly a roar, oak के पाँच पे पांच पेड़ बचे हैं और अचानक दहाड़ने की आवाज़ सुनाई देती है। जंगल में क्या आवाज़ सुनाई देती है? वहाँ पे दहाड़ने की आवाज़ आती है। जैसे शेर दहाड़ते हैं ना, रोअर, उस प्रकार से आवाज़ आती है। लेकिन वो शेर की आवाज़ नहीं है, किसकी है? गैंगवे, गलियारा। स्क्रीम मतलब चिल्लाना और विंड मतलब तूफान, हवा। तो ये आवाज़ किसी बड़े तूफान की थी। जब तूफान आता है ना तो बहुत आवाज़ होती है। तो ये आवाज़ किसी बड़े तूफान की थी जिसमें से एक पेड़ उस हवा में उखड़ गया। अब सिर्फ सात ओक के पेड़ ही बचे हैं। Then there were four, अब सिर्फ सात ओक के पेड़ बचे हैं। आगे देखते हैं, four tall oak trees sighing like the sea, floor boards beamed the builder, then there were three. Four tall oak trees sighing like the sea, oak के चार पेड़ बचे हैं जो गहरी सांस ले रहे हैं। कैसी गहरी सांस ले रहे हैं कि चलो अब तो हम बच गए, ओह चलो भाई अभी हम लोग बचे हुए, ऐसा वो सांस ले रहे हैं। फ्लोर बोर्ड्स, फ्लोर बोर्ड्स का मतलब होता है फर्श बनाने का सामान, और बीम का मतलब होता है डंडी। यानी कि आप जब मकान देखते होंगे ना अपना, तो बीम पर बनते हैं। शहरों में तो मकान अक्सर बीम पर ही बनते हैं, ठीक ना। अब तो गांव के भी जो मकान है वो बीम पर बनाए जाने लगे हैं। बीम का मतलब क्या होता है कि जैसे पहले के मकान क्या होते थे ना कि जो मकान ढाले जाते थे, तो अभी तो हम लोग छड़ का इस्तेमाल करते हैं, छड़ जो होते हैं सरिया बार, तो ये क्या होता है ना कि हम छड़ का इस्तेमाल करते हैं, नज़दीक नज़दीक छड़ बांध देते हैं और गिट्टी बालू सीमेंट ये सब हम उसमें डाल देते हैं और ढलैया हो जाता है, है ना, मकान बन जाता है। लेकिन पहले ऐसे मकान नहीं बनते थे। पहले क्या होता था, बीम लकड़ियों के होते थे और लकड़ियों के बीम नज़दीक नज़दीक रख कर हम उस पर पटिया डाल देते थे। पटिया होता है पत्थर का, उसको रख करके या फिर उसमें हम लोग सीमेंट बालू और गिट्टी जो होते हैं ना, उससे हम लोग उसको जाम कर देते थे। पहले के मकान ऐसे ही बनते थे। और भी मकान कैसे बनते थे, तो लकड़ी का बीम दे दिया मोटा मोटा और फिर उस पर हम लोग लकड़ी लगाते चले गए, लकड़ी का मकान बनता था, पटरा बिछा दिया, समझ गए। पहले तो जो रेल की पटरियाँ जो होती थी ना, वो किस पे बिछती थी, इन्हीं लकड़ियों पर ही बिछती थी। फिर बाद में लोहा लगने लगा और अब सीमेंट का बनता है, है ना।
तो क्या बोल रहा है कि ओक के चार पेड़ हैं जो गहरी सांस ले रहे हैं कि हम लोग बच गए हैं। तभी क्या होता है कि floor boards beam the builder, तभी वहाँ पर एक मकान बनाने वाले की नज़र उस ओक पर पड़ती है। तो उस बिल्डर ने फ्लोर बोर्ड और बीम बनाने के लिए एक पेड़ को काट दिया। बिल्डर ने क्या किया, बिल्डर मतलब मकान बनाने वाला, मकान बनाने वाले ने क्या किया, उस पेड़ को काट दिया। Then there were three, अब सिर्फ तीन पेड़ बचे थे। Three tall oak trees groaning as tree do, unsafe claimed the council, then there were two. Three tall oak trees groaning as tree do, oak के तीन पेड़ हैं और वो करा रहे हैं। क्यों करा रहे थे? क्योंकि उन्हें लग रहा था कि वो अब नहीं बचेंगे, दर्द से वो करा रहे थे। कराहना, कराहना मतलब ग्रोनिंग, ठीक है। Unsafe claimed the council, then there were two. तो ऐसी आवाज़ सुनकर जंगल के कर्मियों ने क्या किया, उसे काट कर हटा दिया। बोला ये पेड़ है, ये करा रहा है, लग रहा है कि ये पेड़ गिर जाएगा किसी आदमी पर, तो चलिए इसको काट करके हटा देते हैं। ऐसी आवाज़ तो उन्होंने सुनी नहीं थी। तो ये ऐसी आवाज़ सुनकर लगा कर्मियों को, जंगल कर्मियों को कि ये पेड़ कहीं गिर ना जाए किसी आदमी पर, तो चलो हम ही, हमें ही रोज़ आना है जाना है, तो कहीं हम ही पर ये पेड़ ना गिर जाए, और गिर जाएगा तो हम मर जाएंगे, तो चलो इस पेड़ को काट करके हटा देते हैं। तो क्या बोल रहा है आगे, then there were to, अब वहाँ ओक के दो पेड़ बचे हैं। Two tall oak trees spreading in the sun, progress snarled the bypass, then there was one. देखिए यहाँ पर हम समझेंगे पहले स्नार्ल का मतलब क्या होता है। स्नार्ल का मतलब होता है जाम लगना, ठीक है। Two tall oak trees, oak के दो पेड़, स्प्रेडिंग इन the सन, जो तेजी से बढ़ रहे थे। प्रोग्रेस स्नार्ल्ड द बाईपास, अब जहाँ पे जो एक रास्ता था वहाँ पर जाम लग जा रहा था इस पेड़ के चलते। उस पेड़ के चलते लोग जा रहे थे आ रहे थे, तो उनको जाम में फंसना पड़ता था। तो क्या हुआ कि वहाँ पर रास्ता बनाने के लिए उस पेड़ को काट कर हटा दिया गया। Then there was one, अब वहाँ पर एक पेड़ ही बचा हुआ है। No sorry, one tall oak tree wishing it could run, nonsense grumped the farmer, then there were one. One tall oak tree wishing it could run, oak का एक पेड़ है और वो सोच रहा है काश वो दौड़ लगाता, अकेले है, बचा हुआ है वो। तो नॉसेंस का मतलब होता है उपद्रव और ग्रम्प्ड का मतलब होता है तुनक मिजाज व्यक्ति। तो एक फार्मर है वहाँ पर, उसे लगता है कि अगर मैं इस पेड़ को काट कर हटा दूंगा तो यहाँ पर खेती करने लायक ज़मीन बन जाए, बन, बन जाएगी। तो खेती करने के लिए वो फार्मर क्या करता है, उस पेड़ को काट कर हटा देता है। Then there were none, अब वहाँ एक भी पेड़ नहीं बचा हुआ है, ठीक है। उस किसान ने अपने फ़ायदे के लिए उस पेड़ को भी काट कर हटा दिया। No tall oak trees search the field in vain, only empty skylines and the cold grey rain.
आगे पोएम में कहते हैं पोएट कि no tall oak trees search the field in vain. अब उस जगह पर कोई ओक का पेड़ नहीं है, दूर दूर तक अब वहाँ पर कोई ओक का पेड़ नहीं बचा हुआ है। ओनली एम्प्टी स्काईलाइंस। अब जैसे कि हम आकाश में देखते थे पहले तो पेड़ों की टहनियाँ नज़र आती थी, पत्तियाँ नज़र आती थी, है ना, फूल उसके नज़र आते थे, लेकिन अब कुछ भी दिखाई नहीं देता, बल्कि सिर्फ एक चीज़ दिखाई देता है। क्या दिखता है? तो सिर्फ आकाश दिखता है, क्योंकि पेड़ तो बचे नहीं है, सिर्फ आकाश बचा है। And the cold grey rain, और जब वर्षा होती थी तो लोग वहाँ आके छुपते थे, है ना, छुपने का काम करते थे। अब वहाँ पर कोई पेड़ है ही नहीं, अब वहाँ पर कुछ भी नहीं बचा हुआ है। बारिश बारिश में छिपने की कोई जगह भी अब नहीं बची हुई है। अब वहाँ सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ दिखता है, आकाश, और दूर दूर तक कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता। तो यहाँ पर कवि ये कहना चाह रहे हैं कि आप और हम पेड़ को बचाएं ताकि आने वाले दिनों में हमें ऐसी स्थिति का सामना न करना पड़े। आपको मालूम है कि पेड़ अगर न रहें तो बारिश नहीं होगी, है ना। आप आप रास्ते में चलते हैं और अगर पेड़ होता है तो कितने अच्छे से आप बाइक चला लेते हैं, आप कार चलाते हैं, कितना अच्छा लगता है, है ना, चारों तरफ हरियाली होती है। और अगर पेड़ नहीं रहे और गर्मी के दिनों में अगर आपको जाना पड़े तो आपको कैसा लगेगा, है ना। पूरी गर्म गर्म हवा लगती है, धूप लगता है, राहगीरों को भी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर पोएट कहना चाह रहे हैं कि आप पेड़ों की कटाई न करें और बिना माने मतलब के जो पेड़ काट दिए जाते हैं, जो किसान ने काट दिया या फिर वो किंग हेनरी ने जो पेड़ को काट दिया, और जितने भी लोगों के बारे में बताया गया, दस पेड़ थे और दस के अलग-अलग कारण थे, है ना। तो ये पेड़ ऐसे कटते जाएंगे तो हमारी जो, हमारा जो जीवन है ना, वो क्या हो जाएगा, दुर्लभ हो जाएगा, ज़िंदगी जीना मुश्किल हो जाएगा। तो ये थी कविता, इसे लिखा है रिचर्ड एडवर्ड ने और बहुत ही अच्छी कविता है ये। I hope कि आपको पसंद आया होगा। Thanks.